Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। जब किसी भी देश के हेड ऑफ स्टेट यानी प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट वॉर की बातें करते हैं तो ये एक बहुत ही बड़ा साइन होता है जो बताता है कि उस लीडर का अपने ही देश में पॉपुलैरिटी काफी तेजी से घट रहा। आज के डेट में Israel में ऑलमोस्ट सभी कॉमन सिविलियंस अपने ही सरकार के खिलाफ बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। एक तो जिस तरीके से benjamin netanyahu Hamas के पास से हॉस्टेजेस को छुड़ाने में असफल रहे और दूसरा जिस तरीके से अननेसेसरी Gaza में अटैक किया जा रहा, इससे कहीं ना कहीं जो कॉमन सिविलियंस है Israel का वो भी खुश नहीं है। इसी बीच अगर हम यूएस की बात करें तो यूएस कहने की जरूरत नहीं है कि इनसे बड़ा बहरूपिया शायद कोई भी नहीं है। इस पूरे मोमेंट को यूएसए एंजॉय कर रहा। एक तरफ benjamin netanyahu को खुले छूट दे के रखे हैं और दूसरी तरफ Gaza में थोड़े बहुत एड भेज दे रहे हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ो इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद जरूरी होता है कि इन सब ग्लोबल इवेंट्स को हम बहुत ही क्लोजली मॉनिटर करें और देखें कि देशों का बिहेवियर किस तरीके से बदलता रहता है। एक इवेंट को वो अपने हिसाब से जस्टिफाई करते हैं, वही दूसरे इवेंट को वो जस्टिफाई नहीं करते हैं। कहने का मतलब है कि अगर किसी भी चीज से यूएस, यूके, कनाडा को बेनिफिट पहुंचता है तो वो चीज सही हो जाता है और अगर किसी भी चीज से उनको बेनिफिट नहीं पहुंचता है तो वो गलत हो जाता है। अभी मैं 7 तारीख के देर रात ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं और अभी जस्ट कुछ देर पहले ही ये इंफॉर्मेशन आता है जहां पे Hamas Israel का Ceasefire प्रपोजल को Accept कर लेता है। हालांकि एग्जैक्टली क्या प्रपोजल है ये अब तक नहीं मालूम पड़ा है, लेकिन फिर भी जो टर्म्स एंड कंडीशंस थे Hamas के हिसाब से उसको मान लिया गया है। लेकिन वहीं अगर बात किया जाए Israel का तो इसके ऊपर अब तक कोई भी स्टेटमेंट नहीं दिया गया है। अभी से ठीक 15 से 20 दिन पहले कुछ लोग जो इजरायली गवर्नमेंट ने चुना था उनको Hamas के साथ नेगोशिएशन करने के लिए, उनका स्टेटमेंट आया था कि कहीं से भी जो गवर्नमेंट ऑफ Israel है या स्पेसिफिकली benjamin netanyahu है वो Hamas के साथ नेगोशिएशन करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। कहने का मतलब उनका ये था कि Hamas के पास जो हॉस्टेजेस हैं benjamin netanyahu का कोई भी इंटरेस्ट नहीं है उनको छुड़ाने में और ये कहीं ना कहीं वॉर को और भी लंबा ले जाना चाहते हैं और मोर और लेस अननेसेसरी किलिंग करना चाहते हैं। बाकायदा ये एक वेरीफाइड इंफॉर्मेशन, इसको आप खुद भी जाके पढ़ सकते हैं। ये 4 मई का आर्टिकल है जिसमें ये बताया जा रहा है कि किसी भी तरीके से benjamin netanyahu और उनके टीम इस वॉर को एंड नहीं करना चाहते हैं और वो कहीं ना कहीं Gaza में और भी बॉम्बिंग करना चाहते हैं। एक बार मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूं कि एग्जैक्टली ये रफा मैप में एग्जिस्ट कहाँ करता है। सो ये एग्जैक्टली मैप में रफा आप देख सकते हैं, एग्जैक्टली यहाँ पे बॉम्बिंग होना शुरू हो गया है। तो अगर आप देख पा रहे होंगे ढंग से तो आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे अब ज्यादा स्पेस नहीं बचता है किसी के लिए भी कि वो यहाँ से अब फर्दर मूव कर पाए। और इस एक्शन को लेके बहुत सारे वैसे भी इंटेलिजेंस के जो ऑफिसर्स हैं यानी कि जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं वो भी खुश नहीं हैं। उनको भी समझ में आ रहा कि अगर आप अननेसेसरी किलिंग करते हो तो जो कॉमन सिविलियंस है Israel का कहीं ना कहीं उनको इसका हर्जाना भुगतना पड़ेगा। एज ए रिजल्ट हमारे पास ऐसे मल्टीपल आर्टिकल्स है जहां पे ये बताया जा रहा है कि जो स्टूडेंट है उनके साथ भी डिस्क्रिमिनेटरी भाव किया जा रहा है, खास करके यूएस में। वहीं पे अगर बात किया जाए United Nation human rights chief का तो उनका कहना है कि जिस तरीके से रफा में इवैक्यूएट करने की बात की जा रही है कहीं से भी एक्सेप्टेबल नहीं है और इनफैक्ट उन्होंने एक वर्ड यूज किया इनह्यूमन। उसके बाद आगे बढ़ते हुए इस एक्शन को वो कहते हैं कि ये कंप्लीट तरीके से वॉर क्राइम है और जिस रफा में अटैक करने की बात की जा रही है उसके अलावा और कोई कॉमन जगह नहीं बच जाता है जहां पे लोग जाके छुप सके या रह सकें। तो कहने का मतलब है कि एक ही वो जगह पड़ता है रफा जहां पे लोग शेल्टर्स में रह रहे हैं, उस एरिया को भी आईडीएफ बॉम्बिंग कर रहा। वहीं अगर हम इतिहास की बात करें तो नो डाउट जिस तरीके से एडोल्फ हिटलर ने टारगेटेड तरीके से जूइश को मारा था कॉन्सेंट्रेशन कैंप में, वो तरीका गलत था। लेकिन बहुत सारे एक्सपर्ट्स ऐसा कहते हैं कि Israel अब उस हॉलोकॉस्ट का अपने फेवर में उसको यूज करता है। कहने का मतलब है कि Israel उस मोमेंट को कभी शांति नहीं करने देना चाहता है और अपने आप को कुछ इस तरीके से कहता है या डिफेंड करता है कि उनके साथ पास्ट में बहुत अत्याचार हुआ था और इसी बहाने वो अपने अटैक को जस्टिफाई करते हैं। ऑलमोस्ट 35 से लेकर 40,000 लोग इस अटैक में मारे जा चुके हैं, जिसमें कि ऑलमोस्ट 70% जो लोग हैं वो वुमेन और बच्चे हैं, जिसके बारे में खुद भी यूएस सेनेट के एक सीनियर मोस्ट बर्नी सैंडर्स ने भी कहा था अभी रिसेंटली, अगर आप benjamin netanyahu को अगर आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो इसका ये मतलब नहीं होता है कि आप एंटी जूइश या एंटी सेमेटिक हैं। एज ए स्टूडेंट जब भी मैं मॉडर्न इंडिया हिस्ट्री पढ़ता हूं तो मुझे ये पढ़ के बहुत ही बुरा लगता है कि हमारे साथ इतने अत्याचार हुए जितना अत्याचार शायद ही किसी और के साथ हुआ होगा, और ब्रिटिश टाइम पीरियड में 165 मिलियन भारतीय मारे गए थे अलग-अलग तरीकों से। ये हमारे अपने लोग हैं जिसके बारे में महज 70-75 सालों में हार्डली हमारे देश में कोई पॉलिटिशियंस हैं जो आवाज उठाते हैं, और हमारे बीच में भी जो कॉमन लोग हैं वो भी इसके बारे में पढ़ना नहीं चाहते हैं। आज भी England as an country exist करता है, आज भी अगर हम चाहें तो इंग्लैंड से हम माफी मांगने को कह सकते हैं। आज भी जो हमारा लूटा हुआ ऑर्नामेंट्स है या आर्टिफैक्ट्स है वो आज भी ब्रिटिश म्यूजियम में पड़ा हुआ है। ये बताता है कि हम कितना ज़्यादा इनसेंसिटिव हैं या बेवकूफ़ हैं कि हम अपने मामले को नहीं उठाते हैं जो एकदम जायज़ मामला है। ये वही ब्रिटिशर्स हैं कि बढ़ चढ़ कर आज दुनिया को ह्यूमैनिटी और ह्यूमन राइट्स की ज्ञान देते हैं, लेकिन ये कहीं ना कहीं एज एन स्टूडेंट हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इन सब टॉपिक्स को हम पढ़ें और आसपास अवेयरनेस फैलाएं। वहीं अगर मैं बात करूं एक इंसिडेंट का जो कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर का है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में यूएस 7 दिसंबर 1941 में एंटर करता है जब जापान पर्ल हार्बर पे अटैक करता है। इसके पहले यूएस का एक पॉलिसी था जिस पॉलिसी के तहत यूएस डायरेक्टली वॉर में पार्टिसिपेट तो नहीं करता, लेकिन वो हर उस देश को वेपन दे के सपोर्ट करता जो देश जर्मनी के खिलाफ था। तो कहने का मतलब है कि ये यूएस पहले भी दुनिया को लड़वा रहे थे और आज भी दुनिया को लड़वा रहे हैं, और जहां जहां लड़ाई होता है वहां वहां यूएस होता है, और पॉसिबिलिटी काफी हाई होता है कि जो लोग मारे जाते हैं वो यूएस मैन्युफैक्चर्ड वेपन से ही मारे जाते हैं। उसके अलावा अगर भारत में कहीं पे भी कोई प्रोटेस्ट होता है तो ये कूद जाते हैं और हमें समझाते हैं कि ह्यूमन राइट्स का मतलब क्या होता है। I hope कि अब हमें ये समझ में आना शुरू हो गया है कि हिपोक्रेसी का अगर एक सही मायने में कोई एग्जाम्पल हो सकता है तो वो यूरोपियन कंट्रीज हैं, यूएसए है, कनाडा है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.